हेलो बच्चो आज हिंदी की कक्षा में हम सीखेंगे आपटित गद्यांज जो की पेज नमबर 38 पर दिया हुआ है आपको ये गद्यांज पढ़ना है और पढ़ कर प्रश्नों के उत्तर देने हैं आए हम एक बार पढ़ते हैं राम और श्याम एक दिन जंगल में गए जंगल बहुत बड़ा था वे चलते चलते ठक गए इसलिए वे दोनों पीपल के पेड के नीचे बैठ कर सुस्ताने लगे थोड़ी देर में राम को प्यास लगी तो श्याम पास के तालाब से पानी लाया और राम को दिया कुछ देर बाद दोनों को भूक लगी तो वे खाने की तलाश करने लगे कुछ दूरी पर उन्हें आम का पेड मिला फिर दोनों ने आम खाकर अपनी भूक मिटाई तो बच्चो यह हमेंने पढ़ा उसके बात प्रश्न है राम और श्याम कहां गए थे इसी में ही इसका उत्तर है राम और श्याम एक दिन जंगल में गए तो आप लिखोगे उत्तर राम और श्याम कहां गए थे बच्चो जंगल में गए थे फिर है श्याम कहां से पानी लेकर आया अब यसी में ढूंड़ना है आपको तो देखो यहां कहां लिखा है श्याम पास के तालाब से पानी लाया तो आप लिखोगे श्याम कहां से पानी लाया था कहां से कहां से पानी लाया पास के तालाब से पानी लेकर आया बच्चो देखा आपने कि किस तरह से मैंने इन प्रश्णों के उत्तर इसी आपटित गध्यांस में से लिखे बाए बच्चो मिलते हैं अगले वीडियो में हमारे चैनल को लाइक करें सबस्क्राइब करें और रेगिलर अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं